Hey there to all the rockstars out there, my name is Paarth Singh. Mixing and mastering कैसे करें, जो कंटिन्यूटी हमें सेकंड uh, ट्यूटोरियल में रखनी है। Let's start. Choose a previous project पे वापस हम जाएंगे क्या हुआ तेरा वादा पे, जो हमने लास्ट टाइम हमने किया था। और इस क्या हुआ तेरा वादा में एक बार एडिटिंग होने के बाद अच्छे से वॉल्यूम सबसे पहले देखा जाता है कि वॉल्यूम कैसे आ, वो कितना रखना है ट्रैक का और कितना रखना है अपनी वॉइस का। तो पहले वॉल्यूम का जो लेवल है वो एक बार देख लेते हैं कि कैसे होता है, क्योंकि वॉल्यूम का अगर लेवल सही नहीं होगा तो ट्रैक में आप कभी-कभी क्या होता है, ट्रैक में ज़्यादा साउंड आ जाएगा, कभी-कभी ट्रैक का साउंड आ जाएगा, कभी-कभी वॉइस का साउंड हो जाएगा। तो आर्म इसका जो है यहाँ से हटाते हैं पहले और उसके बाद आ, तो अभी
मुझको तूने कहा था तुमसे नहीं रूठेंगे
तो यहाँ पे म्यूट कर देंगे तो ये ट्रैक जो है वो म्यूट हो जाता है, और सोलो करेंगे तो सिर्फ मतलब यही ट्रैक चलेगा, जनरल जो चीज़ है आपको पता ही होगा। और तो अभी फ़िलहाल तो मैं देखता हूँ कि जो कैरियोके है हमारा उसका कितना वॉल्यूम होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो इसका थ्रेशोल्ड है वो येलो कलर तक ही आना चाहिए, मतलब ऐसा नहीं आना चाहिए कि यहाँ तक ये रेड, क्योंकि इस, ये अगर रेड हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि स्पीकर में, नॉर्मल स्पीकर या ईयरफोन में डिस्टोर्ट करेगा। तो अभी इसको इतना रख देंगे, ये स, इतना सही रहेगा, थोड़ा सा कम रखते हैं, हल्का सा।
कभी क्या याद नहीं।
तो अब एक बार ये होने के बाद इस पे देखते हैं कि कितना हमें रखना है। यहाँ पे लास्ट टाइम हमने क्या किया था कि इसको थोड़ा सा नीचे करके देखा था, तो अभी इसको ऊपर ही करना है। आ, ठीक है, ये ऑलरेडी नीचे था लास्ट टाइम से, तो एक बार इसको देखते हैं कि कितना है।
याद है मुझको तूने कहा था तुमसे नहीं रूठेंगे कभी।
तो यहाँ पे भी जो है येलो ही है, तो ये सही आ रहा है। अब क्या करना है, इसका कितना वॉल्यूम रखना है, इसका कितना वॉल्यूम रखना है। बहुत सारे लोग जो है कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए, जब भी आप कोई अनप्लग्ड बना रहे हो तो आपको हमेशा वोकल्स का वॉल्यूम ज़्यादा रखना है, यानी आपका, आपकी वॉल्यूम ज़्यादा रखनी है, ट्रैक की वॉल्यूम कम रखनी है। तो उसके लिए क्या है, मिक्सर पे क्लिक करिए, इसको हाइड करते हैं, दोबारा खोलते हैं। मिक्सर पे क्लिक करिए इधर नीचे जाके और दोनों को एक साथ प्ले कर दीजिए। तो ये क्या हुआ तेरा वादा का है।
याद है मुझको तूने कहा था
अब यहाँ पे देख रहे हो आप, ये जा रहा है ट्वेल्व, ये जो ऊपर की, हाँ ये, तो ये मैक्सिमम जो जा रहा है क्या हुआ तेरा वादा कैरियोके का, वो सिक्स के थोड़ा सा नीचे आ रहा है, और ये जो जा रहा है वो सिक्स के जितना ही जा रहा है उससे थोड़ा सा और नीचे आ रहा है। तो हमने क्या देखा था कि हमें कैरियोके का वॉल्यूम जो है वो ऊपर रखना है, सॉरी नीचे रखना है और वोकल्स का ऊपर रखना है। तो पहले यहाँ पे हम थोड़ा सा इसको कर लेते हैं कम, अब देखते हैं।
तूने कहा था
इसको और कम करते हैं। हाँ, अभी ये जो तो ट्वेल्व के ऊपर थोड़ा सा यहाँ तक आ रहा है, हाँ सिक्स तक जा रहा है, और ये जो है ये ट्वेल्व तक ही है। तो ये जो है ये वोकल्स जो है हमेशा थोड़ा सा ऊपर रहेगा, थोड़ा सा ऊपर रहेगा, मतलब आ, कितना बोल सकता हूँ आपको, मतलब ये जैसे ट्वेल्व है तो ये जो इसके ट्वेल्व और सिक्स और ट्वेल्व के बीच में आप डिफरेंस देख रहे हो, ये इधर यहाँ पे सिक्स और ट्वेल्व के बीच में डिफरेंस इतना ऊपर होना चाहिए वोकल्स आपका।
याद नहीं क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम
तो थोड़ा सा और मैंने कम किया है, क्या हुआ तेरा वादा।
भूलेगा दिल जिस दिन तुम्हें, वो दिन जिंदगी का आखिरी।
ये जो है ये मास्टर वॉल्यूम होता है, मतलब इन दोनों का इंक्लूज इंक्लूसिव। तो ये यहाँ पे ऐसे नहीं होना चाहिए क्योंकि ये रेड हो रहा है, तो येलो तक रहना चाहिए, यानी ट्वेल्व तक रहना चाहिए, सिक्स के नीचे ही रहना चाहिए। सिक्स के ऊपर जाएगा तो it can create a problem. यहाँ से आप गाने का बेस बढ़ा सकते हो, वैसे इसको छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मली रहता है, कभी कभी ज़रूरत पड़ती है उसकी। तो अब क्या करना है, अब इसके बाद ये जब लेवल वॉल्यूम्स का हमने फिक्स कर लिया है, अब हमें यहाँ पे जाना है एफएक्स पे, जहाँ पे हम डालेंगे एफएक्स। तो अभी मैंने यहाँ पे कुछ एफएक्स ऑलरेडी डाल रखे हैं, लेकिन मैं इन सबको डिलीट कर देता हूँ एक बार, और उसके बाद क्या करना है हमें वो देखते हैं। तो एफएक्स में पहले जाना है एक बार वोकल्स में, वहाँ पे आपको ट्रैक में कुछ नहीं छेड़ना है अनलेस एंड अनटिल आपने कुछ बनाया हो खुद से। अगर कैरियोके आप कहीं से इनपुट कर रहे हो डायरेक्ट ऑनलाइन से डाउनलोड करके तो उसमें कुछ छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपने सिंथ डाला है, पियानो डाला है तो उसका अलग सेटिंग्स रहती है। लेकिन अभी आज मैं वोकल्स के बारे में बात करूंगा आपसे, तो वोकल्स को कैसे करना है यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले क्लासिक कंप्रेसर पे जाते हैं और यहाँ पे इसको प्री मास्टरिंग पे रखा करिए, ठीक है। इसके बाद जाते हैं हम क्लासिक डिले में, और कितना रखना है डिले, I think मेरे हिसाब से अगर आप डिले जो है पिंग पोंग कर दो यहाँ से, मतलब लेफ्ट और राइट दोनों ही रहेगा, और आउटपुट जो है वो अपने हिसाब से आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। लेकिन कभी-कभी किसी किसी गाने में ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो मेरे हिसाब से अगर आप इसको 19.6, 19.12 या 19 पॉइंट या 2 से भी थोड़ा सा ज़्यादा आप point zero four, point zero six, nineteen point zero six, मतलब इससे नाइन एटीन पे मत जाइएगा, 19 पे ही रखिएगा। तो यहाँ पे अभी रखते हैं इसको 19.01 और पिंग पोंग पे यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। बाकी यहाँ पे और भी आप छेड़ सकते हो, लेकिन ये मैं, मैं मतलब अभी आ, सीख ही रहा हूँ, तो मुझे अभी आ, इसमें थोड़ा सा अभी छेड़ा नहीं है मैंने, लेकिन मेरे हिसाब से जितना भी मैंने करके देखा है वहाँ पे आउटपुट से ही मतलब रहता है। एक बार ये आपने कर लिया, उसके बाद अकाउस्टिक रिवर्ब, रिवर्ब पे जाइए। अगर रिवर्ब की आपको ज़रूरत लगी तो रिवर्ब पे आपकी जो बेसिक सेटिंग है उस हिसाब से आप अलग-अलग गाने में अलग-अलग रिवर्ब होता है।
ये वेट मिक्स का मतलब यहाँ नीचे आप देख रहे हो, वेट मिक्स का मतलब होता है कि कितना रिवर्ब है और ड्राई मिक्स का मतलब है कि कितनी ड्राई आवाज़ चाहिए आपको। तो वेट बिल्कुल ख़त्म कर दोगे तो आप रिवर्ब बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, इसलिए बेसिक तो टेन पे रखिए और यहाँ से जो है रिवर्ब को और बढ़ा सकते हो आप, ठीक है। तो ये आप कर सकते हो, मोस्टली अगर आप सेवेंटी तक रखोगे तो सही रहेगा। और हाई फ्रिक्वेंसी डैम्पिंग जो है वो भी आप फिफ्टी या हंड्रेड कर सकते हो, उसका कोई इशू नहीं है। स्टीरियो विड्थ आप कम भी कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो। स्टीरियो विड्थ मतलब कितना लाइक लेफ्ट और राइट ईयर पे uh, चाहिए, इसका मुझे एग्जैक्ट अभी उतना नॉलेज नहीं है, लेकिन uh, जितना मैं देखता हूँ इसकी उतनी खास ज़रूरत नहीं पड़ती। मेन जो होता है ऊपर रिवर्बरेशन होता है और वेट मिक्स होता है। और स्टीरियो विड्थ आप छेड़िए मत। कभी कभी क्या होता है कि एकदम से बहुत अगर स्पीकर फट रहे हैं, आप आप देख रहे हो कि कुछ ऐसा आ रहा है, तो वहाँ से आप इसको नीचे कर सकते हो तो वो कम हो जाएगा। बाकी इसको ऐसे ही छेड़ सक मतलब छोड़ सकते हैं। एक बार ये हो गया तो उसके बाद क्या करते हैं हम, आ, ये मिक्स हो गया, कंप्रेसर डाल दिया है पहले ही, डिले डाल दिया है, रिवर्ब डाल दिया है। और उसके बाद उसके बाद आप क्या कर सकते हो, नीचे जाओगे ना आप यहाँ पे तो पुलट्रॉनिक ट्यूब ट्यूब इको अगर ई क्यू डालोगे तो कभी-कभी क्या होता है इसकी ज़रूरत पड़ती नहीं है हमें। पुलट्रॉनिक पल्ट्रॉनिक या जो भी पुलट्रॉनिक है क्या है, ट्यूब इको की ज़रूरत पड़ती नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आप एडिट कर सकते हो इसको। और अगर आप क्लीन एच एफ बूस्ट करोगे तो सही रहेगा, वो भी क्लीन एच एफ बूस्ट पे अगर सेटिंग रहती है तो अच्छा रहता है। इसके बाद आपका, आपका auto tune E V O V S T, auto tune को आप अगर E A N T A A N T A R E S इसका जो नाम है एंटायर्स ऑटो ट्यून, आप टाइप करोगे किसी भी जहाँ जिस साइट से आपको पता है कौन सी साइट से, तो वहाँ पे आपको वो मिल जाएगा। इसमें सेटिंग क्या रहती है ऑटो ट्यून में, सेटिंग कुछ नहीं रहती है। मैं दो मोड होते हैं करेक्शन मोड में, या तो ग्राफ मोड से, ग्राफ मोड में आपको रिकॉर्डिंग करनी पड़ेगी, मतलब ट्रैक पिच पे क्लिक करिए और उसके बाद वहाँ पे प्ले कर दीजिए, तो ये अपना पूरा रिकॉर्ड करता रहेगा। ये देखिए एक बार पूरी ऐसे ही रिकॉर्डिंग यहाँ से एंड तक कंप्लीट हो गई तो क्या होगा कि एक बार एंड तक कंप्लीट हो गई अगर रिकॉर्डिंग, तो आप इसको फिर यहाँ से इसको हटा के ट्रैक पिच को और मेक नोट्स पे क्लिक करके रीट्यून स्पीड फोर्टी थ्री रख के भी कर सकते हो। ये हो गया ग्राफ मोड में मैनुअली जो ये करता है, नहीं तो ऑटो मोड पे अगर आप वापस इस पर क्लिक करोगे और जो भी आपकी की है यहाँ पे लगाओगे की और स्केल में, और ह्यूमनाइज कर दोगे इसको जिससे रोबोटिक आवाज़ ना आए। रीट्यून स्पीड जो है वो आपकी 45 तक, 45 से नीचे मतलब ऊपर रखिए, इससे ज़्यादा बढ़ाओगे आप तो क्या होगा कि रोबोटिक आवाज़ आने लगेगी, वो आपकी डिपेंड करता है। तो उस हिसाब से ये ऑटो ट्यून क्या है कि ऐसा नहीं कि बिल्कुल बेसुरा गाना है तो करेक्ट कर देगा, बिल्कुल बहुत ही कम करेक्ट करता है ये, उतना अच्छा करेक्ट नहीं कर पाता है पिच, लेकिन फिर भी काम का है, काम करता है। कभी कभी क्या होता है ज़्यादा हो जाता है तो यहाँ से आप कम कर सकते हो। थोड़ा तेज़ बोल रहा हूँ, मुझे पता है कि बहुत तेज़ी से जा रहा होगा, लेकिन आप इसको रिपीट करके, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें बतानी है, आप सुन सकते हो इसको वापस। और क्लासिक रिवर्ब जो है वो तो मुझे इसका अच्छा नहीं लगता उतना, तो मैं इसको हटा रहा हूँ। अब इसके बाद करना क्या करना होता है, ये पूरा आपका जो हो गया मिक्सिंग का कंप्लीट हो गया यहाँ पे सिस्टम, और कुछ बता तो है नहीं। मैं ज़्यादा लगाता नहीं हूँ, मतलब क्या होता है ना कि हम लोग सोचते हैं कितनी ज़्यादा चीज़ें लगा दो और अच्छी वॉइस हो जाएगी, ऐसा कुछ होता नहीं है यार। आप जितना कम लगाओगे होता है। देखो मेरी मेरी जो आवाज़ है वो माइक्रोफोनिक है, मतलब मैं अगर बिना आपको उसके सुनाऊँ, बिना उसके इफेक्ट्स के, तो भी आवाज़ में
याद है मुझको तूने कहा था तुमसे नहीं रूठेंगे कभी, दिल की तरह से।
ये हो गया, ये विद विद इफेक्ट्स,
याद है मुझको तूने कहा था।
ये इफेक्ट्स के साथ अभी जो हमने लगाए वो हो गया। अब इसके बाद जो है मास्टरिंग का पोर्शन आता है। मास्टरिंग में भी मैं कुछ ज़्यादा करता नहीं हूँ, मुझे I don't believe कि इतना ज़्यादा लगाने की ज़रूरत रहती है, क्योंकि मेरी आवाज़ जो है वो है माइक्रोफोनिक। आपकी आवाज़ की क्वालिटी क्या है, देखिए राहत साहब की जैसी आवाज़ है, नुसरत साहब की जैसी आवाज़ है, आवाज़ में आ, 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 एक इंटैक्ट आवाज़ होती है, सॉफ्ट आवाज़ होती है, स्ट्रॉन्ग आवाज़ होती है, आवाज़ के अकॉर्डिंग होता है। लेकिन मेरे हिसाब से जो सेटिंग्स मैं बता रहा हूँ वो सारी आवाज़ों पर काम करेगा, होना चाहिए मेरे हिसाब से। और जैसे आपकी बहुत नुसरत साहब जैसी आवाज़ है या कुमार सानू जैसी आवाज़ है, तो उसके लिए अलग से जो रहती है वो क्या बोलते हैं सेटिंग्स इसमें हो सकता है रहे, लेकिन कभी-कभी पुल्ट्रॉनिक ट्यूब ट्यूब इको की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा पतली हो जाती है आवाज़, तो उतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है। अच्छा, अब हो गया ये सारा, ये सारी चीज़ें, ये मैं अपनी आवाज़ के हिसाब से ये सारी सेटिंग्स बता रहा हूँ आपको, और ये आप पे भी काम करेगा क्योंकि मोस्ट ऑफ द सिंगर्स जो हैं वो आज सॉफ्ट सिंगर्स हैं। तो कव्वाल हो या आप, आप अगर सूफियाना सिंगर हो तो उनके लिए थोड़ी अलग सेटिंग रहती है और ज़्यादा करना पड़ता है। ये हो गया यहाँ पे काम। इसके बाद लास्ट पोर्शन जो आता है वो होता है मास्टरिंग में। मास्टरिंग में आपको आइजोटोप ओजोन सेवन डाउनलोड करना है। आपको पता है आपको कहाँ से डाउनलोड करना है, वो आपका ढूंढना है, वो आपका काम है। आइजोटोन ओजोन सेवन में कुछ नहीं करना है, यहाँ पे बस इसको लगा देना है आइजोटोप ओजोन सेवन नीचे जाके ये आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, इसमें प्री रिकॉर्डेड नहीं मिलेगा आपको। तो दो चीज़ें ऑलरेडी आपको करनी पड़ेगी, आइजोटोप ओजोन सेवन हो गया और उसके बाद हो गया auto tune E V O V S T, ये दोनों आपको डाउनलोड करना पड़ेगा अलग से। आपको पता है कौन से ग्रह से वो मिलने वाला है, जो ग्रह अलाउड नहीं है हमारे गवर्नमेंट के थ्रू। खैर, तो आइजोटोप ओजोन सेवन से आपको यहाँ से एडिट करना है और एडिट पे जाना है, और एक बार लगाने के बाद फिर करना क्या है कि भाई ये नॉट रिस्पॉन्डिंग यहाँ पे बहुत ज़्यादा करता है, तो ऑल मास्टरिंग पे आप जाइए, इस पर क्लिक करिए और नीचे जाइए और यहाँ पे वोकल रिचनेस पे कर सकते हो आप। और ये जो ऑप्शंस हैं इसमें से कोई भी ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हो। आ, इसको सेट करना आपको खुद सुनना पड़ेगा। देखिए हर चीज़ आपको उंगली पकड़ा के या स्पून फीडिंग नहीं कराई जाएगी, आपको खुद भी करना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पे ट्राई कर करके देखना पड़ेगा सबको कि आपकी आवाज़ पे कौन सा बैठ रहा है सही से, ठीक है। ट्राई करने का मतलब ये है कि बार बार mix down करो, बार बार उसको पूरी तरीके से फाइनलाइज करो, रेंडर करो और बार में नॉर्मल स्पीकर पे जाके सुनो। सबसे बड़ी टिप दे रहा हूँ आपको, स्टूडियो हेडफोन्स में नहीं समझ में आता है, समझ में आता है कुछ हद तक। नॉर्मल जो हमारे स्पीकर्स होते हैं, जो स्टूडियो स्पीकर्स होते हैं, उस पर भी समझ में आता है, काम उस पर ही होता है। लेकिन आपको एंड में, एंड गोल जहां पे आपका आउटपुट निकल रहा है पब्लिक के, पब्लिक के कानों के थ्रू, मतलब जा रहा है पब्लिक के कानों में, जिस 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 सोर्स से जा रहा है उस सोर्स में आपको सुनना जरूरी रहता है। तो आप रेंडर कर करके बार बार चीज़ें सुनो। और इसको यहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ, जैसे कि हो गया ये आ, ये अच्छा होता है वार्म एंड ट्रांसपेरेंट, और ये भी अच्छा होता है टाइट ब्रास, ये भी अच्छा होता है रिमूव मट, ये भी अच्छा होता है। तो आप यहाँ पे आराम से कर सकते हो। बाकी मैनुअली भी आप अगर चाहो तो इसको थोड़ा सा उठा सकते हो, यहाँ पे ये भी कर सकते हो, और तो इससे क्या होगा, आवाज़ जो है वो प्रोमिनेंट हो जाएगी। तो ये एक बार हो गया है। यहाँ पे ये जो बेसिक सेटिंग ये होती है यही होती है, और इसमें प्री रिकॉर्डेड एक already pre installed sorry already यहाँ पे एक आता है ऑटो ट्यून। कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, अभी था यार यहाँ पे, हाँ ये था। तो ये होता है auto tune G snap pitch correction, ठीक है। ये जी स्नैप पिच करेक्शन जो है इस पे भी आप क्लिक करके ऑटो ट्यून कर सकते हो, लेकिन सटल पिच करेक्शन रखना, लेस सटल रखोगे मतलब ये बहुत कम, थोड़ा सा ज़्यादा और ज़्यादा, एक बार ये सेलेक्ट करके यहाँ पे की को अपनी सेट करो। फॉर एग्जांपल सी मेजर है तो सी मेजर रखो, या एफ मेजर है तो एफ मेजर रखो, और उसके बाद यहाँ पे इसको ओके क्लिक कर दो और बस ये अपने आप काम करेगा। लेकिन इससे अच्छा है कि आप auto tune E V O V S T करो, ये भी काम करता है कभी कभी, ये भी आप दोनों को एक साथ मत करना, ना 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 ना, ठीक है। <laughs> जी स्नैप को एक एक ही को यूज़ करना, दो ऑटो ट्यून को मत लगाना, रोबोटिक वॉइस हो जाएगी, आपको लोग कहेंगे कि तुम एक मशीन हो और इंसान नहीं हो।
याद है मुझको तूने कहा था,
ये डिले देख रहे हो आप, ये जो हमने क्लासिक डिले डाला है ना यहाँ पे, इसकी वजह से हुआ है। अब ये मुझे लग रहा है ज़्यादा, तो इसको करते हैं कम।
याद है मुझको तूने कहा था, तुमसे नहीं रूठेंगे
वॉल्यूम का ले, जो लेवल है वो सही नहीं है, तो एक बार फिर से जाके,
दिल की तरह से हाथ मिले हैं।
अब पता नहीं यहाँ पे यार रिकॉर्डिंग के समय ये बहुत हैंग थोड़ा सा लैग कर रहा है। तो अब तो इसके बाद ये जब फाइनलाइज हो गया आपका, इसके बाद बेसिक क्या आप कर सकते हो भाई, ये मतलब और क्या कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पे एडिटिंग में कहीं ना कहीं मतलब कभी-कभी क्या होता है, सांस की आवाज़ ज़्यादा हो जाती है, किसी माइक्रोफोन की आवाज़, आपका आपका हाथ माइक्रोफोन पर लड़ता है या फ़ोन आ जाता है, उसकी माउस क्लिक की आवाज़ चली जाती है। तो उसको सुनने के लिए आप एक बार पूरा ट्रैक ठीक से सुन लीजिए विदाउट विदाउट म्यूज़िक, जिससे क्लियरिटी आपको वहाँ पे समझ में आ जाए।
है मुझको तूने कहा।
बार बार रेंडर करके आप देख सकते हो, जिससे आपको समझ में आएगा कि क्या मसला है। और बीच में जो स्पेसेस है लास्ट में मैंने बता ही दिया था, बस इसके बाद ये ये इतना होने के बाद आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे फाइल mix down पे जाके एम पी थ्री पे कन्वर्ट कर सकते हो और इसको यस पे अगर मैं सेव करता हूँ तो फाइल नेम जो भी आपको डालना है यहाँ पे आप डाल सकते हो और उसके बाद इसको सेव करके एडिट डिटेल्स पे जाके 320 ट्वेंटी के बी पी एस वाला सेव करिएगा। ठीक है, थोड़ा तेज़ बोल रहा हूँ, मुझे पता है उड़ रहा होगा दिमाग से आप लोगों के, इसको आपको री वॉच करना पड़ेगा और पॉज कर करके देखना पड़ेगा, क्योंकि देखिए ऐसे ही समझाया जा सकता है, अगर धीमे धीमे समझाऊंगा तो बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी, तो आपको थोड़ा सा अपनी तरफ से मेहनत करनी पड़ेगी और इसको देखना पड़ेगा। ये हो गया काम यहाँ पे सारा, इसको रेंडर कर दिया जाएगा, उसके बाद बाद में सुन लिया जाता है और फिर सही नहीं होता है तो देखा जाता है कि क्या भाई सही है, सही नहीं हुआ, इसमें क्या लग रहा है मुझे प्रॉब्लम, आवाज़ बहुत ज़्यादा पतली हो रही है, स्पीकर फट रहे हैं, या फिर आवाज़ मेरी कम आ रही है, म्यूज़िक की ज़्यादा आ रही है। म्यूज़िक की आवाज़ हमेशा कम होनी चाहिए, साउंड आपका जो होना, आपका वोकल्स का जो साउंड है वॉल्यूम वो हमेशा हाई होना चाहिए थोड़ा सा, ठीक है, थोड़ा सा मतलब बताया था मैंने कितना आपको होना चाहिए। दूसरी चीज़ जो होती है वो ये होती है कि आपको आ, अगर अनप्लग्ड बना रहे हो आप तो ये चीज़ होनी चाहिए, लेकिन अगर डांस म्यूजिक में आप बना रहे हो तो उसमें जो होगा वोकल्स बिल्कुल और हल्का सा हाई, मतलब और थोड़ा सा ही हाई होगा, उतना नहीं होगा जितना अनप्लग्ड में होता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या समझने की जरूरत है कि डांस म्यूजिक जैसे कि बैंग बैंग रात भर, तो वहां पे क्या है कि वहां पे जरूरी नहीं आप प्रोमिनेंट रखो वॉइस को, आप ट्रैक को भी बढ़ा सकते हो, ये डांस म्यूजिक का रहता है। तो ये बेसिक बेसिक जो छुपी हुई बातें हैं मैंने बताने की कोशिश करी है, और कौन से डाउट हैं आपके वो भी बता दीजिएगा। तो हो सकता है मैं ये मोस्टली मेरे हिसाब से लास्ट होगा, लेकिन अगर मुझे ज़रूरत लगती है तो अगर आप भी बोलते हो तो एक बार देखता हूँ, अगर कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और आ जाते हैं तो एक बार और बना दूंगा। तो आई थिंक आई होप आपको समझ में आया हो। बहुत ही ईजी है आजकल, आज के ज़माने में म्यूजिक प्रोडक्शन भी बहुत ईजी है, आप आराम से म्यूजिक प्रोडक्शन एफ एल स्टूडियो के थ्रू कर सकते हो, मिक्स क्राफ्ट के थ्रू भी कर सकते हो। यहाँ पे जाके आप इंसर्ट वर्चुअल इंस्ट्रूमेंट पे जाइए, वर्चुअल वर्चुअल इंस्ट्रूमेंट पे जाइए और यहाँ पे क्लिक करिए अकाउस्टिक पियानो क्लिक पे, मान लीजिए पियानो बजाना है तो आप पियानो पे क्लिक करिए और म्यूजिकल टाइपिंग पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे ये जो देख रहे हो ये ए एस डी ई, ये पूरा एक ऑक्टेव है, एक ऑक्टेव दिया जाएगा आपको, एक ही ऑक्टेव, क्योंकि कीज यहाँ पे सारे नहीं देखते। अब क्या है, आप इसको प्ले कर सकते हो, ठीक है, कैसे, ओके, तो गलत बटन में दबा दिया, ठीक है, तो आप आर दबा दिया है मैंने यहाँ पे, ओके, तो आर नहीं है, मतलब ये आप देख सकते हो, इसको आप सीख सकते हो। इसको सीखने में ज़्यादा से ज़्यादा आप रोज़ अगर एक बार एक घंटे का भी इसका रियाज करते हो तो आपको आराम से और भी सारी चीज़ें हैं, जैसे स्ट्रिंग्स भी लगा सकते हो यहाँ पे, बेस भी है, स्ट्रिंग भी है, आप बहुत सारी चीज़ें यहाँ से लगा सकते हो। तो ये एक पूरे पूरा का वर्चुअल इंस्ट्रूमेंट है एक तरीके का, आप यहाँ पे गिटार भी बजा सकते हो। और ये हो गया यहाँ पे बंद, तो आई थिंक अच्छा नहीं हुआ है, चलिए ठीक है। तो ये जैसे कि अभी यहाँ पे आप इस कुछ भी बजा सकते हो, मतलब यहाँ पे कोई भी इंस्ट्रूमेंट, यहाँ सारे इंस्ट्रूमेंट होते हैं, आप बजा सकते हो। नीचे यहाँ पे जाके आप साउंड में भी चेक कर सकते हो। तो I think that's all for now guys. आप आपको समझ में आया हो आई होप। इसके अलावा कोई भी प्रॉब्लम हो Facebook Instagram पे कांटेक्ट करना मत भूलिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आपको सिंगिंग करियर बनाना है यूट्यूब में और या सिंगिंग से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, कोई डाउट है, आपको सिंगिंग सीखनी है, तो आई थिंक आपको सब्सक्राइब करना ज़रूरी बनता है, क्योंकि आप सब्सक्राइब करोगे तो ही आपको मेरी वीडियोस पहुंचेंगी। अगर आपको अच्छी लगती है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, नहीं अच्छी लगती है तो आप जा सकते हैं, कोई भी इशू नहीं है, डिसलाइक भी कर सकते हैं। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा। फ्री वीडियोस बनाता हूं जिससे सबके पास पहुंच सके, एटलीस्ट इतना तो होना ही चाहिए। तो I think that's all for now guys, do subscribe, thank you, have a nice day.
सूना सूना देश कहे आ जा रे। अगर आप भी चाहते हैं कि मेरे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे, तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिए।